Welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में जानेंगे आपको VFS से किसी भी कंट्री का वीज़ा का appointment कैसे बुक करना है VFS के अंदर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है एंड उसमें सर्च करना है आपने VFS global. ओके, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। उसके बाद आपने welcome to VFS global, इस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप देखेंगे VFS की साइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है I am applying from. तो यहाँ पे आपको कंट्री अपनी सिलेक्ट कर लेनी है, कौन सी कंट्री से आप अप्लाई कर रहे हैं। मैं यहाँ पे इंडिया ले लेता हूँ and I am going to, कौन सी कंट्री का आपको वीज़ा लगाना है, सिलेक्ट your country. तो यहाँ से आपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। ओके, एग्जाम्पल के लिए मैं अभी इसमें आयरलैंड ही ले लेता हूँ। ओके, उसके बाद take me to the website, इसमें आपको क्लिक करना है नीचे welcome to VFS global and नीचे आपको बुक एंड appointment, क्योंकि आप वीज़ा के लिए appointment ले रहे हैं तो आपको बुक नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद book an appointment, book now, again आपको बुक नाउ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे नीचे आपको I don't have an account, अगर आपने पहले से अकाउंट बना रखा है तो आपने साइन इन कर लेना है, अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया तो I don't have an account पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है, आपने पासवर्ड डाल लेना है, कंफर्म करना है पासवर्ड को। उसके बाद यहाँ पे चेक करके रजिस्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे create an account almost done, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डन सक्सेसफुली, आपका रजिस्ट्रेशन डन हो गया है। बट आपको जो ईमेल आईडी आपने डाली थी वहाँ पे आपको एक लिंक आया होगा, अपने अपने अकाउंट को वहाँ से एक्टिवेट करना है। ईमेल में देखेंगे आप do not reply at the rate B F S global dot com से आया है। यहाँ पे नीचे जो आपको लिंक दिख रहा है इस लिंक पे आपको क्लिक करना है और अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। तो चलिए क्लिक करते हैं। उसके बाद आपने ईमेल एंड पासवर्ड डालना है अपना जो आपने बनाया था। उसके बाद साइन इन पे क्लिक करना है। आप देखेंगे स्टार्ट न्यू बुकिंग, इस पर आपको क्लिक करना है। और जिस भी कंट्री के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं VFS के अंदर, उसकी साइट पे आपको इंटरफेस अलग अलग देखने को मिलेगा थोड़ा। ओके, जैसे हम अभी आइसलैंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप किसी और कंट्री के लिए, फ्रांस के लिए, जर्मनी के लिए अप्लाई करेंगे तो इंटरफेस आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। ओके, स्टार्ट न्यू बुकिंग पे क्लिक करेंगे, appointment डिटेल्स एंड यहाँ पे जो सेंटर है वो भी आपको यहाँ पे जैसे आप देखेंगे अभी हम आइसलैंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे इलेवन सेंटर अवेलेबल हैं। तो किसी में एटीन होंगे, किसी में सेवनटीन, किसी में फाइव, तो सेंटर्स भी आपको देखने को मिलेंगे अलग अलग। ओके, जैसे आइसलैंड के लिए अभी इंडिया के अंदर सेवनटीन सेंटर्स अवेलेबल हैं, तो इसमें से मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं दिल्ली सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे कैटेगरी आ चुकी है and choose your sub category, यहाँ से सब कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी है। मैं टूरिज्म सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अर्लीस्ट अवेलेबल स्लॉट दिखा रहा है न्यू दिल्ली में, तो आप चेंज करना चाहते हैं यहाँ से सेंटर चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आपने कंटिन्यू करना है।
नेक्स्ट योर डिटेल्स, आपको यहाँ पे अपनी डिटेल फिल करनी है। एप्लीकेंट फर्स्ट नेम, यहाँ पे फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे आपको लास्ट नेम डालना है, अपना जेंडर यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है, करंट नेशनैलिटी अपनी डालनी है, passport number and passport expiry date जो आपके पासपोर्ट पर होंगी वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे कंट्री कोड एंड उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर देना है, ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद योर डिटेल आप यहाँ से एडिट करना चाहते हैं अभी एडिट कर सकते हैं, और किसी अनदर एप्लीकेंट को अगर ऐड करना चाहते हैं अपने साथ तो यहाँ से ऐड अनदर एप्लीकेंट पे भी क्लिक कर सकते हैं। ओके, एंड यहाँ पे आप देखेंगे आपको सर्विस फ़ी यहाँ पे पे करनी है one thousand nine hundred forty four and ये भी डिफरेंट रहता है अलग अलग कंट्री का। जैसे आप appointment बुक करेंगे वीज़ा के लिए, किसी में सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन पे करना पड़ता है, किसी में अलग अलग आपको पे करना पड़ता है। ओके, बट ये खाली आपकी सर्विस फ़ी है, आपको वीज़ा फ़ी वहाँ पे अलग से जाके पे करनी है। उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे बुक एंड appointment, सबसे पहले आपने स्लॉट चूज़ कर लेना है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे डेट यहाँ पे आप देखेंगे ट्वेंटी सेवन एक अवेलेबल है एंड अगर नेक्स्ट मंथ आप देखना चाहते हैं तो यहाँ से नेक्स्ट मंथ को कर सकते हैं। नेक्स्ट मंथ यहाँ पे चार को अवेलेबल है तो मैं यही ले लेता हूँ। उसके बाद आपने नीचे चूज़ एन appointment टाइम, यहाँ से टाइम को सिलेक्ट कर लेना आपने। मैं मॉर्निंग, आफ्टरनून एंड इवनिंग, तो मैं मॉर्निंग ले लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइम आ जाएगा नाइन, तो नाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। सर्विसेज, तो यहाँ पे सर्विसेज हैं जैसे प्राइम टाइम प्रीमियम लॉन्च का है two thousand six hundred and courier services, travel insurance, courier services four hundred fifty, S M S के। तो आपको अगर कोई सर्विस चाहिए जैसे एस एम एस चाहिए या फिर आपको कोरियर सर्विस चाहिए, अगर आप अभी यहाँ से लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। प्रीमियम लॉन्च अगर आप लेते हैं तो आपका थोड़ा सा मतलब आपको एक अलग सी सर्विस मिलेगी, आपको कहीं भागना नहीं पड़ेगा VFS के अंदर। उन सभी वीडियोस का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने बना के रखे हैं ऑलरेडी VFS के अंदर क्या होता है। ओके, तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आपको अभी प्रीमियम लॉन्च यहाँ से बुक करना है तो ऐड करना है आपको। ओके, अदरवाइज़ आपको वहाँ पे जाके भी पूछेंगे कि आपको प्रीमियम लॉन्च चाहिए, तो आप वहाँ पे जाके भी ये सब सर्विसेज को एक्टिव करा सकते हैं। जैसे आपको कोरियर सर्विस चाहिए या फिर आपको एसएमएस चाहिए, अगर यहीं से चाहिए तो यहीं से आप ऐड कर सकते हैं। तो मैं अभी ऐड नहीं कर रहा हूँ इसमें। उसके बाद आपने कंटिन्यू करना है। यहाँ पे रिव्यू है, आपको जो जो डिटेल आपने फिल करी है जैसे country and travelling to Iceland, ये सब आप देख सकते हैं, कौन सा आपने एप्लीके एप्लीकेशन सेंटर चूज़ किया है, ये सब है। और अपनी डिटेल आप देखना चाहते हैं तो इसमें क्लिक करके आप अपनी डिटेल भी चेक कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे appointment डिटेल्स आपकी आ जाएंगी, आपको कितना पे करना है वो भी आ जाएगा। अगर सर्विसेज आपने ऐड किए होंगे तो यहाँ पे वो भी आ जाएंगे। ओके, उसके बाद आपको नीचे टोटल दिखाई देगा आपको कितना पे करना है। उसके बाद आपने इसको यहाँ से चेक कर लेना है टर्म्स एंड कंडीशन को। उसके बाद पे नाउ पे क्लिक करना है।
VFS global billing information, तो यहाँ पे आपको बिलिंग इंफॉर्मेशन डाल लेनी है, जैसे billing name, address, zip code, state, mobile number, okay, and email, select country, city. ये सब डालने के बाद नीचे आपको यहाँ से कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। आप डेबिट से कर रहे हैं, क्रेडिट कार्ड से कर रहे हैं, नेट बैंकिंग से कर रहे हैं, यूपीआई से कर रहे हैं, जिससे भी आप पेमेंट कर रहे हैं वो आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से। ओके, तो अगर आप यूपीआई से कर रहे हैं तो यूपीआई सेलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड से पे कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे कार्ड नंबर डालूंगा, उसके बाद मंथ, ईयर एंड सीसीबी डालने के, expiry month and year and CCV, उसके बाद यहाँ पे चेक करने के बाद मेक पेमेंट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपने अपनी पेमेंट को कंफर्म कर लेना है एंड स्क्रीन में आपको दिखाई देगा उसके बाद thank you for booking and appointment with us. नीचे आपको transaction ID and payment date, amount सब दिखाई देगा। ओके, अगर आपको और डिटेल जाननी है तो यहाँ पे बुकिंग डिटेल में क्लिक करके आप जान सकते हैं। और जो मेल आईडी आपने दी थी इसमें बुकिंग करने के टाइम ईमेल आईडी, उसमें आपका अपॉइंटमेंट लेटर आ जाएगा और आपने उसको प्रिंट आउट कर लेना है। अपॉइंटमेंट लेटर आपका इस तरह का रहेगा जैसा आप स्क्रीन में देख सकते हैं। यहाँ पे आपको appointment letter, application number of application one जितनी भी होंगी वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे आपका reference number, applicant name, passport number, appointment date and time, visa category, इस तरह का आपको मेल पे आपका अपॉइंटमेंट लेटर आ जाएगा एंड एड्रेस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। और आपको पंद्रह मिनट पहले वहाँ पे आपकी जो अपॉइंटमेंट टाइमिंग है उससे पंद्रह मिनट पहले आपको वहाँ पे पहुँच जाना है, जैसे कि नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है। ओके, यहाँ से आपने इसको प्रिंट आउट कर लेना है और अपने साथ लेके जाना है। और अगर आपकी ट्रांजैक्शन डिक्लाइन की प्रॉब्लम आ रही है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको वीज़ा आईडी डोर स्टेप कराना है, VFS से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आपके साथ आ रही है उन सब वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड VFS के अंदर आपको क्या-क्या करना है, क्या लेके जाना है, क्या नहीं लेके जाना है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। इस वीडियो में हमने जाना आप VFS से किसी भी कंट्री का visa appointment कैसे बुक कर सकते हैं VFS के अंदर। And thanks for watching, see you in next video.